स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं दीपक मिश्रा आपके सामने Morning Update लेकर हाजिर हूं और साथ में साजिया है। हम आपको सारी बड़ी खबरें बताएंगे खेल से जुड़ी हुई। और सबसे पहले जो शुरुआत करेंगे वो करेंगे इंडिया के मैच के साथ। और दूसरे दिन का कल खेल खत्म हुआ, इंडिया ने पहली पारी में तीन सौ चौंसठ रन बनाए। उसके बाद जब इंग्लैंड की बैटिंग आई तो उन्होंने दिन का खेल खत्म होते होते तक एक सौ उन्नीस रन बना लिए और उनके तीन विकेट अभी तक गिर चुके हैं।
जी बिल्कुल दीपक, तीन विकेट गिर चुके हैं और मोहम्मद सिराज को दो विकेट मिले हैं और मोहम्मद शमी को एक विकेट मिला है, जबकि ईशांत शर्मा बिल्कुल भी उनको कोई विकेट नहीं मिला है। आज एक्सपेक्ट करेंगे कि वो उनको कोई विकेट मिले और इंडिया का दिन डे डे थ्री अच्छा जाए।
बिल्कुल, और डे थ्री अच्छा होने की बहुत उम्मीदें हैं। इसके अलावा एक और मुकाबला चल रहा है, वो वेस्ट इंडीज वर्सेस पाकिस्तान के बीच टेस्ट मैच चल रहा है। वहां दूसरे दिन का खेल खत्म हुआ तो जहां पाकिस्तान ने पहली पारी में दो सौ सत्रह रन बनाए थे, वहीं वेस्ट इंडीज आठ विकेट खोकर दो सौ इक्यावन रन बना चुका है। इसके बाद बात करेंगे तमाम खबरों की जो खेल जगत से आ रही है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं श्रीलंका दौरे की, जहां कुणाल पांड्या जब कोविड पॉजिटिव हुए थे उसको लेकर एक खबर आ रही है। पीटीआई के हवाले से एक रिपोर्ट सामने आई है जिसके बारे में साजिया आपको विस्तार से बताएंगी।
जी बिल्कुल दीपक, सबसे पहले ये बता दें कि कहा जा रहा है कि जो BCCI के मेडिकल ऑफिसर है उनकी नेग्लिजेंस के वजह से बाकी टीम को अपने मेंबर्स को आइसोलेट करना पड़ा, जिसकी वजह से हम अपना सीरीज़ दो एक से हार चुके थे। कृणाल पांड्या का जो उन्होंने अपने मेडिकल ऑफिसर्स को बताया था कि उनके गले में दर्द है छब्बीस जुलाई को, जबकि और उनका कोई एंटीजन टेस्ट नहीं हुआ था। सत्ताईस तारीख को उनका आरटीपीसीआर टेस्ट हुआ था, एक दिन विलंब हुआ था, जिसके कारण हमारे आठ प्लेयर्स जो हैं वो टीम का हिस्सा नहीं रह चुके थे और दो एक से हमें सीरीज़ का आ, सामना करना पड़ा था।
तो देखिए, पीटीआई के हवाले से जो रिपोर्ट आई हमने आपको बताई। उसके बाद बात करेंगे गोट जेम्स एंडरसन की, जिन्होंने यार कमाल कर रखा है। कल हमने आपको बताया कि कैसे पैंतीस हजार गेंदें फेंक चुके हैं वो टेस्ट क्रिकेट में। इसके अलावा उन्होंने कल तमाम रिकॉर्ड्स भी बनाए। लॉर्ड्स में उन्होंने पांच विकेट हॉल भी लिया। तो साजिया बताइए कि इस उम्र में आके तकरीबन उनतालीस साल से ऊपर उनकी उम्र हो गई और कैसे रिकॉर्ड्स पर रिकॉर्ड्स बना रहे हैं।
बिल्कुल दीपक, रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बना रहे हैं। आपको ये भी बता दें कि वो उनका जो फिफ्थ विकेट हॉल है वो थर्टी फर्स्ट है। बहुत ही उम्दा प्रदर्शन रहा। हम ये भी बता दें कि वो डाउटफुल थे इस मैच के लिए, पर उन्होंने फाइव विकेट्स लेकर ये प्रूव कर दिया he is one of the best in the business. और थर्टी नाइन इयर्स और फोर्टीन डेज में ओल्डेस्ट पेसर बन गए हैं पांच विकेट हॉल लेने वाले।
तभी तो उन्हें ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम भी कहा जाता है, यानी कि गोट। उसके बाद बात करेंगे उन्मुक्त चंद की। उन्मुक्त चंद आपको याद होगा दो हज़ार बारह में अंडर नाइनटीन टीम के कप्तान थे। उसके बाद वो IPL में भी खेलते हुए दिखाई दिए, लेकिन पिछले कुछ वर्षों से अगर देखा जाए तो वो अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे थे। जो स्टेट टीम थी उसमें भी वो कई बार नहीं खेले, तो उसको लेकर अब खबर सामने आई कि उन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है और अब वो अमेरिका क्रिकेट खेलने जाने वाले हैं। इसको लेकर उन्होंने एक बयान भी दिया, पोस्ट बताया, उसमें उन्होंने ये बताया शाजिया कि देखिए वो उदास हैं क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि वो इंडिया की क्रिकेट छोड़े, लेकिन उन्होंने पिछले कुछ सालों में जो कुछ चीज़ें झेली, उन्होंने अपने स्टेट्स के बारे में भी बात की कि जब मैं जिस स्टेट बोर्ड के लिए खेलता था वहाँ मुझे जगह नहीं मिली, उसके अलावा कई ऐसे खिलाड़ी थे जो मेरे से बेहतर नहीं थे, उसके अलावा भी वो खेले टीम के लिए और मुझे जगह नहीं मिली। तो अब उन्मुक्त चंद ने इंडिया की क्रिकेट छोड़ने का फैसला किया है और खबरें सामने आ रही है कि वो यूएस जाकर क्रिकेट खेलेंगे। अब इसके बाद बात करेंगे फाफ डुप्लेसिस की। डुप्लेसिस को लेकर आपको पता होगा कि वो पीएसएल में उनके सिर पर चोट लगी थी फील्डिंग करते हुए, उसके बाद वो कंकशन हुआ था, जिसके बाद वो पीएसएल छोड़कर वापस आ गए थे और अब वो द हंड्रेड टूर्नामेंट खेलने पहुंचे थे, जहां वो कंकशन की वजह से एक भी मुकाबला नहीं खेल पाए और अब वो वापस आ रहे हैं और उन्होंने एक पोस्ट करते हुए बताया कि वो अभी तक कंकशन से उभरे नहीं हैं, इसके लिए वो द हंड्रेड टूर्नामेंट में हिस्सा नहीं लेंगे, लेकिन वो सीपीएल जरूर खेलेंगे। तो साजिया, ये मैंने इनको खबरें बताई। अब मैच की बात करते हैं, India Vs England के बीच इसमें सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय रहा है Rahane और Cheteswar Pujara का फॉर्म, उसको लेकर तमाम बयान आ रहे हैं क्योंकि दोनों खिलाड़ी अभी तक अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं। सुनील गावस्कर ने Rahane और पुजारा को लेकर बोला है। साजिया।
जी बिल्कुल, आप अपने हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उनको बताइए कि गावस्कर सर ने क्या बोला है Rahane का, उसके बाद मैं बताऊंगी कि KL Rahul ने क्या बोला है पुजारे और Rahane के बारे में।
बिल्कुल बिल्कुल साजी, आपको Rahul का भी बताएंगी, लेकिन सबसे पहले मैं आपको गावस्कर के बयान के बारे में बता देता हूं। सुनील गावस्कर सर ने कहा है कि देखिए जो के Cheteswar Pujara और Ajinkya Rahane हैं वो रन नहीं बना पा रहे, इसके पीछे कोई वजह उनके टेक्निक को लेकर है और जो बोर्ड है या फिर जो मेंबर हैं, कोचिंग स्टाफ हैं, उनको इनके तकनीक के ऊपर ध्यान देना होगा। अगर आप इन दोनों खिलाड़ियों को टीम से बाहर भी कर देते हैं तो ये दोनों ऐसे लो प्रोफाइल क्रिकेटर हैं जो हो हल्ला नहीं मचाएंगे और इतना इस पर ड्रामा नहीं होगा, इसलिए जो इन खिलाड़ियों के तकनीक के ऊपर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर इनको आप मिडिल ऑर्डर से बाहर भी कर दोगे तो सुनील गावस्कर सर को नहीं लगता कि मिडिल ऑर्डर में कोई ज़्यादा सुधार आएगा। उसके अलावा मैं आपको बता दूं कि लक्ष्मण ने भी Rahane और पुजारा को लेकर बोला है, उन्होंने उम्मीद जताई है कि ये दोनों खिलाड़ी जल्द ही जो भी मुद्दा है उसे सुलझाएंगे, जो भी तकनीक में खामियां हैं, और जल्दी अच्छा प्रदर्शन करेंगे, क्योंकि उनका कहना है कि जो दोनों एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं इनमें आत्मविश्वास की कमी नजर आ रही है, ये कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हैं, क्योंकि आ, कई बार लगता है कि सीनियर खिलाड़ी ज़्यादा नहीं सोचेंगे, उनके ऊपर दबाव नहीं होता, लेकिन इन दोनों खिलाड़ियों के ऊपर दबाव नजर आ रहा है, तो जल्द ही वो इस चीज़ से राहत पाएंगे और अच्छा प्रदर्शन करेंगे। अब साजिया, आप बताइए कि KL Rahul ने क्या कहा है। KL Rahul, आपको बता दूं कि कल दूसरे दिन मैच के बाद post post day press conference में आए थे, दिन का खेल खत्म होने के बाद, और उन्होंने Ajinkya Rahane और Cheteswar Pujara को लेकर बयान दिया।
जी बिल्कुल दीपक, उन्होंने कहा है कि दोनों खिलाड़ी काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, लेकिन अभी भी उनमें वो स्कोर करने की भूख है, शम, बिल्कुल हंग्री फॉर रन्स कहा उन्होंने कि दोनों प्लेयर्स बहुत हंग्री फॉर रन्स हैं और उम्मीद करते हैं, पूरी टीममेट्स उनसे उम्मीद करती है आगे जाकर कि वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे।
तो बिल्कुल उम्मीद उनसे काफ़ी है। हालांकि पिछले कई मैचेस में अगर देखा जाए, पिछले एक साल में उनका प्रदर्शन उस तरीके का नहीं रहा है। हालांकि Rahane ने जरूर मेलबर्न में सेंचुरी बनाई थी, लेकिन उसके बाद वो उस तरीके का अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। अब बात करेंगे Rishabh Pant की। Rishabh Pant देखिए जब मैदान पे उतरते हैं कुछ ना कुछ नया करते हैं, वो रिकॉर्ड्स बनाते हैं। कल एक कारनामा उन्होंने और किया और उन्होंने विदेश में महेंद्र सिंह धोनी के एक Record को तोड़ दिया।
जी दीपक, सही कहा आपने, धोनी को पीछे छोड़ दिया है Pant ने फिर से, और वो यंगेस्ट इंडियन प्लेयर ओवरसीज बन चुके हैं जो कि कम से कम इनिंग्स में हज़ार रन्स उन्होंने बना दिए हैं।
आपको बता दूं कि उनतीस पारियां ली Rishabh Pant ने विदेश में हजार रन बनाने के लिए, और वहीं महेंद्र सिंह धोनी ने तकरीबन बत्तीस पारियां ली थी, उन्होंने हजार रन बनाए थे। अब इसके बाद बात करेंगे IPL को लेकर। IPL को लेकर आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस की टीम और चेन्नई सुपर किंग्स की टीम यूएई पहुंच गई है। वहां की फोटो भी शेयर हुई। मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइजी ने बताया कि कहां उनकी टीम रुकी है, उसके बारे में जल्द ही हम कोशिश करेंगे कि आपको एक अपडेट दे छोटा सा कि कहां किस होटल में रुकी है। उसके अलावा सुरेश रैना ने भी एक वीडियो शेयर की, उन्होंने अपनी स्टोरी में बताया कि वो यूएई पहुंच गए हैं और ये दोनों टीमें पहली टीम पहले दो टीमों में शुमार हैं जो यूएई पहुंची। इसके बाद धीरे धीरे टीमें पहुंचना शुरू करेगी। अब इसके बाद बात एक खबर पैरालंपिक्स को लेकर भी कर लेते हैं, क्योंकि ओलंपिक्स में तो देखिए हमारे खिलाड़ियों ने इतना अच्छा प्रदर्शन किया, सात मेडल आए और पैरालंपिक्स में भी बहुत उम्मीदें हैं हमारे एथलीट से। उसको लेकर साजिया एक अपडेट है, वो बताइए आप।
जी बिल्कुल, जिस तरह से ओलंपिक्स में भी ज़्यादा हमने स्पेक्टेटर्स नहीं देखे थे, पैरालंपिक्स में भी स्पेक्टेटर्स की उम्मीद नहीं रहे बिल्कुल भी। चौबीस अगस्त से पैरालंपिक्स स्टार्ट हो रहा है और कहा जा रहा है कि टोक्यो में जो ये पैरालंपिक्स होस्ट होगा वहाँ पे स्पेक्टेटर्स नहीं रहेंगे।
तो जी बिल्कुल, हमने आपको सारी अपडेट बता दी, आपको बता दी कि तमाम मैचेस हो रहे हैं, उनका क्या अपडेट है। तो देखिए इस मैच में अगर आप टीम बनाने से चूक गए हैं तो ज़रूर आगे जो मुकाबले हैं, क्योंकि इंडिया इंग्लैंड सीरीज़ में भी अभी मुकाबले बाकी हैं, उसके अलावा द हंड्रेड टूर्नामेंट चल रहा है, जल्दी से आप टीम बना लीजिए अपनी। और उसके लिए आपको Howzat ऐप को डाउनलोड करना है। Howzat ऐप को डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और सीधे आप होम पेज पर पहुँचेंगे और होम पेज पर जाएंगे तो वहाँ पे आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और तमाम ऑफर्स हैं वहाँ, कैशबैक ऑफर्स हैं। और वहाँ पे अगर आपकी टीम युवराज सिंह के ग्यारह खिलाड़ियों से बेहतर होगी तो क्या होगा?
तो आप दो गुना ज़्यादा कैश जीतेंगे।
तो बिल्कुल दुगना कैश मिलेगा आपको। तमाम फायदे हैं, तमाम ऑफर्स हैं और लगातार ऑफर्स आते रहते हैं। अभी कुछ समय पहले हमने आपको बताया था कि टी ट्वेंटी जो सुपर सेल चल रही थी, तो वैसे ऑफर्स भी आते रहेंगे। तो जल्दी से आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजाना बिल्कुल मत भूलिए। उसके साथ ही अगर आप वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी हमारे लाइक और फॉलो कर लीजिए।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।